विद्यार्थियों की भारी डिमांड पर उत्कर्ष दिवाली ट्रिपल धमाके को एक्सटेंड कर दिया गया है 6 नवंबर तक, जिसके अंदर आपको मिल रहा है अप टू 90% का भारी डिस्काउंट, 3 महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी और लाइव फ्रॉम क्लासरूम के साथ में रिकॉर्डेड कोर्सेज बिल्कुल फ्री। तो आज ही तैयारी की शुरुआत करें अपने उत्कर्ष परिवार के साथ। Install now.
Hello everyone, तो स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से utkarsh nursing classes के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। आज हम हेल्थ प्लानिंग इन इंडिया, जो health committees होती हैं, जैसे bhore committee है, mudaliar committee है, चड्डा कमेटी है, इनके बारे में डिटेल से जानेंगे। क्लियर है? चलिए, तो आज हम हमारा टॉपिक जो रहने वाला है वो रहने वाला है health planning in India. Health planning in India, इसके अंदर हम कमेटी देखने वाले हैं। क्या देखने वाले हैं सर? कमेटी। कौन कौन सी ऐसी कमेटी है जो हेल्थ प्लानिंग इंडिया के अंदर रेगुलेट की गई, उन्होंने अपना अपना क्या रखा, रोल रखा कि bhore committee के आधार पे क्या होना चाहिए, mudaliar committee के आधार पे क्या होना चाहिए। ठीक है, तो एक एक कमेटी के बारे में आज हम विस्तृत जानकारियां लेंगे। ठीक है, तो सबसे पहली आती है आपकी bhore committee. कौन सी आती है? bhore committee. bhore committee आती है। चलिए, bhore committee है, ये आपके कौन से सन में लॉन्च हुई है? तो याद रखिएगा 1946 के अंदर ये कमेटी आई थी। कौन सी आई थी? bhore committee. कब आई थी? 1946 के अंदर। इसी के साथ जो bhore committee है आपको, इसको health planning health planning and development committee बोला जाता है। Health planning and development committee कहा गया है। क्या बोला जाता है इसको? Health planning and development committee बोला जाता है। याद रखिएगा, एमसीक्यूज बार बार पूछा जाता है, bhore committee कब, कौन से सन के अंदर आई थी? तो 1946 के अंदर आई थी। और पूछ लेता है health planning and development committee किसे कहते हैं? तो that is bhore committee को कहते हैं। किसको कहते हैं सर? bhore committee को कहते हैं। याद रखिएगा, इस, इसने क्या बताया? इसने integration of preventive and curative service के बारे में बताया। किसके बारे में बताया? किसके बारे में बताया भाई इसने? तो integration of preventive and curative service के बारे में बताया था।
कि भाई प्रिवेंटिव सर्विस प्रोवाइड कराई जाए और क्यूरेटिव सर्विस प्रोवाइड कराई जाए कम्युनिटी के लोगों को। जो कम्युनिटी है हमारे, जो बैकवर्ड इलाका है, वहां पे क्या करवाई जाए, प्रिवेंटिव सर्विस प्रोवाइड कराई जाए, क्यूरेटिव सर्विस प्रोवाइड कराई जाए। ये इसका उद्देश्य था, ये इसका क्या था, एम था। क्लियर है? इसी के साथ आप सभी बच्चों को याद रखिएगा इसको, ये फर्स्ट कमेटी है थी इंडिया की, फर्स्ट कमेटी ऑफ इंडिया। एक एमसीक्यूज ऑलरेडी आया हुआ है फर्स्ट कमेटी इन इंडिया के बारे में, डायरेक्ट पूछा हुआ है कि फर्स्ट कमेटी ऑफ इंडिया कौन सी है, तो बता के आना है कौन सी है, that is bhore committee. कौन सी है सर आपकी? तो bhore committee है, याद रखिएगा। और इस कमेटी ने जो बात रखी है वो कौन सी थी? इस कमेटी ने बताया कि जो पीएचसी होती है आपकी, उसको चालीस हजार की पॉपुलेशन पे एस्टेब्लिश किया जाए। याद रखिएगा, इसने क्या बताया, एस्टेब्लिशमेंट, एस्टेब्लिशमेंट ऑफ पीएचसी, जो आपके प्राइमरी हेल्थ सेंटर है, एस्टेब्लिशमेंट ऑफ पीएचसी वो चालीस हजार की पॉपुलेशन पे होनी चाहिए। इस कमेटी के आधार पर तो ये बता दिया इसने कि जो पीएचसी है, प्राइमरी हेल्थ सेंटर है, ये चालीस हजार की पॉपुलेशन पे होना चाहिए। ये किसने बता दिया सर? अरे ये किसने बता दिया? तो ये आपके bhore committee ने बताया था। किसने बताया था? bhore committee ने। याद रखिएगा कैसे कैसे एमसीक्यूज आते हैं वो मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। 1946 के अंदर क्या हुआ था, ओरिजिनेट हुई है। इसके साथ पूछ लेता है कि कौन सी कमेटी के द्वारा पीएचसी है वो चालीस हजार की पॉपुलेशन पे होनी चाहिए, तो बता देना उसको कौन सी के द्वारा होनी चाहिए, that is bhore committee के द्वारा। किसके द्वारा? bhore committee के द्वारा। क्लियर है सभी का? उसके बाद सेकंड आता है आपका mudaliar committee आती है। कौन सी आती है सर? सेकंड आती है mudaliar committee, mudaliar committee आती है। ठीक है सर, ये mudaliar committee भाई हर अपना अपना एक एक कमेटी का अपना अपना रोल होता है, तो सभी को हमको क्या रखना है, अपना अपना रोल देखना है। mudaliar committee की बात करें तो याद रखिएगा एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था इसका? अगर mudaliar committee के एस्टेब्लिशमेंट की बात करें तो याद रखिएगा 1959 के अंदर इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। कब हुआ था एस्टेब्लिशमेंट? कब हुआ था? 1959 के अंदर। और रिकमेंडेशन में कब आई थी? तो 1962 के अंदर आई थी, याद रखिएगा रिकमेंडेशन तो 1962 के अंदर। ठीक है भाई, दोनों अलग अलग चीजें हैं, जो चीज पूछती है वही जवाब देके आना है। ऐसा नहीं है कि रिकमेंडेशन पूछा है, एस्टेब्लिश लिखा है कि सर ने तो 1959 बताया था, नहीं, गलत। 1962 के अंदर ये क्या है, रेगुलेट होने लग गई थी, रिकमेंडेशन के अंदर आ गई थी सर। ठीक है, और इसको क्या बोलते हैं, health survey and planning committee बोला जाता है। क्या बोलते हैं सर इसको? इसको बोलते हैं health survey and planning committee.
Health survey and planning committee बोला जाता है, health survey and planning committee कहा जाता है, ठीक है। तो ये चीज याद रखिएगा, health survey and planning committee किसको बोलते हैं, तो दैट इज mudaliar committee. और health survey and development committee किसको बोलते हैं, bhore committee को, ठीक है। दो अलग अलग चीजें हैं, ठीक है, एक ही वर्ड का अंतर है, इधर प्लानिंग है उधर डेवलपमेंट था, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। एमसीक्यूज अगर पूछता है तो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। अब इसने क्या बता दिया कि पॉपुले मतलब कहने का मतलब पीएससी की जो पॉपुलेशन है वो चालीस हजार से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है भाई। इसके द्वारा क्या बताया गया, पॉपुलेशन ऑन ए पीएससी, ठीक है, पॉपुलेशन ऑन ए पीएससी, ये याद रखिएगा, इसके द्वारा बताया not more than, not more than forty thousand, ठीक है, चालीस हजार से ज्यादा की नहीं होनी चाहिए। ये किसके द्वारा बता दिया आपके, ये mudaliar committee के द्वारा बता दिया गया। कौन सी कमेटी के द्वारा बता दिया गया, तो ये mudaliar committee के द्वारा बता दिया गया, ठीक है भाई। क्लियर है bhore committee और mudaliar committee. अब नेक्स्ट बात करते हैं हम चड्डा कमेटी के बारे में। किसके बारे में बात करते हैं, अब चड्डा कमेटी के बारे में बात करते हैं। लगाइए हेडिंग चड्डा कमेटी। चड्डा कमेटी है, ये कौन से सन के अंदर आई थी, तो 1963 के अंदर। कौन से सन के अंदर आई थी चड्डा कमेटी आपकी, 1963 के अंदर आई थी, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है भाई। इसके अंदर आपको याद क्या रखना है सर, इसके अंदर आपको याद एक ही चीज रखनी है कि नेशनल जो मलेरिया कंट्रोल प्रोग्राम है वो इसके अंदर इसने बताया है। किसने बताया है, ये बताया आपके चड्डा कमेटी के अंदर। किसके अंदर आया है, ये आया है आपके सीधा सीधा चड्डा कमेटी के अंदर। वैसे इसने vigilance and maintenance of health service के बारे में भी बताया था। किसके बारे में, vigilance and maintenance of health service, health service को कैसे कैसे मेंटेन करना है, क्लियर है। इसने क्या बताया था, vigilance and maintain of health service के बारे में बताया था, vigilance and maintenance of health service के बारे में बताया था, पहली चीज। दूसरी चीज, इसके अंदर वही चीज आती है, मैंने बताया है कि मलेरिया, क्या बताया इसने, नेशनल मलेरिया इरेडिकेशन प्रोग्राम, इसका मोटिव था सर। क्या था मोटिव, अरे इसका मोटिव क्या था पूछ लिया जाता है, इसका मोटिव क्या था, तो नेशनल Malaria eradication programme, national malaria eradication programme है वो इसका मोटिव था सर। क्या था इसका मोटिव था? क्लियर है भाई? ठीक है, ये चड्डा कमेटी के द्वारा बताया गया। चड्डा कमेटी है 1963 के अंदर आई थी। इसी के साथ vigilance and maintenance of health service के बारे में बताया कि हेल्थ सर्विस को मेंटेन कैसे करना है। इसी के साथ इसका मोटिव था कि जो हमारे देश के अंदर मलेरिया बहुत ज्यादा फैलता है, ठीक है, उसको कैसे कैसे हम इरेडिकेट करें, नेशनल लेवल पे उसको खत्म करना। ये किसका मोटिव था? ये था आपके चड्डा कमेटी का मोटिव। क्लियर है भाई? ये चड्डा कमेटी का मोटिव क्लियर है सभी का। उसके बाद आती है मुखर्जी कमेटी। क्या आती है सर? उसके बाद आती है आपकी मुखर्जी कमेटी। ठीक है, चलिए लगाते हैं हेडिंग मुखर्जी कमेटी। देखते हैं कि ये मुखर्जी कमेटी क्या कहती है। मुखर्जी कमेटी, अब मुखर्जी कमेटी की बात करें, ठीक है भाई, अब मुखर्जी कमेटी की बात करें कि मुखर्जी कमेटी है आपकी, ये कब एस्टेब्लिश हुई थी सर? भाई मुखर्जी कमेटी की बात करें कि ये कब एस्टेब्लिश हुई थी, ठीक है, तो याद रखिएगा मुखर्जी कमेटी के अंदर क्या याद रखना है आप सभी को कि मुखर्जी कमेटी है ये एस्टेब्लिश 1965 से 1966 के अंदर एस्टेब्लिश होने वाली कमेटी कौन थी? ये थी आपके मुखर्जी कमेटी। अरे भाई 1965 टू 1966 के अंदर एस्टेब्लिश होने वाली कमेटी कौन थी, कौन सी थी भाई? तो ये थी आपके मुखर्जी कमेटी। ठीक है, और इसका मोटिव क्या था भाई? जो आपके ये मुखर्जी कमेटी है इसका सीधा सीधा मोटिव क्या था, इसने किस बात को रखा, इसका मोटिव क्या था, इसने किस बात को रखा? तो इसने रखा नेशनल फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम के बारे में। किसके बारे में रख बताया इसने? इसका मोटिव था कि नेशनल फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम के बारे में बताया, नेशनल फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम के बारे में बताया था। किसने बताया था? तो ये आपके मुखर्जी कमेटी ने बताया था। किसके बारे में? नेशनल फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम के बारे में। कहने का मतलब है ये committee national family planning programme के अंदर अंतर्गत क्या करवाना चाहती है? लागू करवाना चाहती थी। 1965 के में ही इसने 1965 से 66 के अंदर ही इसने बता दिया। ठीक है, सीधा सीधा एमसीक्यूज आता है कि नेशनल फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम के बारे में कौन सी कमेटी ने क्या किया था, चर्चा करी थी, बताया था। तो बता के आना है कि मुखर्जी कमेटी के द्वारा नेशनल फैमिली प्लानिंग के अंतर्गत चर्चा की गई थी, उसी ने बताया था। पहली चीज। दूसरी चीज आपसे पूछ लेगा एमसीक्यूज कि नेशनल मलेरिया इरेडिकेशन प्रोग्राम है वो कौन सी कमेटी के द्वारा बताया गया था, कौन सी कमेटी के द्वारा? तो वो मुखर्जी कमेटी थी या कौन सी कमेटी थी बताइए? अरे कौन सी कमेटी ने, कमेटी के द्वारा बताया गया था?
अभी तो बताया इससे पहले कि चड्डा कमेटी के द्वारा नेशनल मलेरिया एरेडिकेशन प्रोग्राम क्या किया गया था, बताया गया था, ठीक है। ऐसे एमसीक्यूज आते हैं डायरेक्ट, क्लियर है। ये कमेटी से टॉप मोस्ट एमसीक्यूज पूछे जाते हैं, तो याद रखिएगा, ठीक है भाई। अब मुखर्जी कमेटी हुई, उसके बाद आता है आपका जंगल वाला कमेटी। क्या आता है सर? जंगल वाला, सुना होगा आपने नाम। उसके बाद आता है आपका जंगल वाला कमेटी। क्या आता है? जंगल वाला कमेटी आता है। चलिए, जंगल वाला कमेटी है आपका, ये कौन से सन के अंदर लॉन्च हुआ था भाई? कौन से सन के अंदर लॉन्च हुआ था? तो याद रखिएगा 1967, 1967, ठीक है। ये सन याद कर लेना, डायरेक्ट पूछ लेते हैं जंगल वाला कमेटी कब लॉन्च हुआ था, तो बता के आना है कि 1967 के अंदर। क्लियर है भाई। इसके अंदर क्या करते हैं, इंटीग्रेशन ऑफ हेल्थ सर्विसेज ने क्या कर दिया था, हेल्थ सर्विस के बारे में बता दिया था, ठीक है भाई। तो लिख लीजिए, इंटीग्रेशन ऑफ हेल्थ सर्विस के बारे में बताया था। इसने क्या कर दिया था, integration of health service, health service के बारे में बताया था। और इसका भी अब कुछ ना कुछ तो मोटिव होना चाहिए, क्लियर है भाई, इसका भी तो कुछ ना कुछ मोटिव होना चाहिए। तो याद रखिएगा, इस मोटिव इसने क्या कर दिया था, no private practice, no private practice by government doctor. इसके द्वारा यह बताया गया कि कोई भी गवर्नमेंट जो डॉक्टर्स होता है वो प्राइवेट नहीं देखेगा, सरकारी अस्पताल में ही देखना चाहिए, प्राइवेट नहीं देखेगा। और ये जो जंगल वाला कमेटी है इसके समर्थन में मैं हूं फुल, बिकॉज आजकल डॉक्टर्स जो क्या कर रहे हैं, सरकारी अस्पताल में तो बैठते हैं कम, समझ रहे हैं आप, और घर पे मोटी फीस लेते हैं, ठीक है। इसके द्वारा बता दिया गया था, बोले एक भी डॉक्टर, एक भी गवर्नमेंट डॉक्टर घर पे प्राइवेट प्रैक्टिस नहीं करेगा, ये इसके द्वारा बताया गया था, जंगल वाला कमेटी के द्वारा, ठीक है। एमसीक्यूज पूछा हुआ है, आया हुआ है एम्स नॉर्सेट के अंदर कि नो प्राइवेट प्रैक्टिस, सीधा पूछा है, नो प्राइवेट प्रैक्टिस कमिटी कौन सी कमेटी के द्वारा बताया गया था, तो जंगल वाला कमेटी के द्वारा बताया गया था। किसके द्वारा बताया गया था? जंगल वाला कमेटी के द्वारा, नो प्राइवेट प्रैक्टिस। क्लियर है भाई। एलिमिनेट कर देनी चाहिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को कि कोई भी सरकारी जो डॉक्टर होता है वो प्राइवेट प्रैक्टिस नहीं करेगा, ठीक है। वो किसके द्वारा बता दिया गया? वो बता दिया आपके जंगल वाला कमेटी के द्वारा भाई। क्लियर है, याद रखना एक एक जो कमेटी है उसका अपना अपना रोल है। कोई मलेरिया के बारे में बता रहा है, कोई फैमिली प्लानिंग के बारे में बता रहा है, कोई प्राइवेट प्रैक्टिस को बैन कर रहा है। क्लियर है, तो याद रखिएगा अपना अपना रोल प्ले कर रही है एक एक कमेटी। क्लियर है भाई, अरे अपना अपना रोल प्ले कर रही है सर, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है आपके करतार सिंह कमेटी। कौन सी आती है सर? एक आती है, आपने सुना होगा, करतार सिंह कमेटी।
करतार सिंह कमेटी आती है। कौन सी आती है? करतार सिंह। चलिए करतार सिंह कमेटी की बात करें तो ये कब ओरिजिनेट हुई थी? तो 1973 के अंदर, ठीक है। कब आई थी भाई ये? 1973 के अंदर आई थी करतार सिंह कमेटी, क्लियर है। और इस कमेटी ने क्या बता दिया सर? ये कमेटी आई थी मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर के लिए, जो एमएचडब्ल्यू होते हैं, मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर होते हैं भाई, ठीक है। अरे ये कमेटी किसके लिए आई थी? तो ये कमेटी आई थी मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर के लिए, क्लियर है। करतार सिंह कमेटी लिख लिख लीजिए, committee on multipurpose health worker, multipurpose health worker के लिए तो आई थी, ठीक है। इसी के साथ इसने फैमिली प्लानिंग के बारे में भी बताया था, ठीक है, and family planning and family planning programme के बारे में बताया। तो ये किसने बताया? ये करतार सिंह कमेटी ने। इसका भी अपना रोल है कि इसने मल्टीपर्पज जो हेल्थ वर्कर होते हैं, ठीक है, इनका दर्द दुख दर्द समझा और इसने बोला कि मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर के भी क्या करो, अपॉइंट करो। एक आदमी एक ही काम नहीं कर सकता, काफी सारे वर्क कर सकता है, इसलिए मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर नाम के क्या लेके आइए, हेल्थ वर्कर लेके आइए, ठीक है। तो ये किसने बता दिया? ये बता दिया करतार सिंह कमेटी ने, क्लियर है। उसके बाद नेक्स्ट आपने सुना होगा श्रीवास्तव कमेटी, एक आती है आपके श्रीवास्तव कमेटी, श्रीवास्तव कमेटी आती है। कौन सी आती है? श्रीवास्तव कमेटी। कब आई थी ये? तो ये 1975 के अंदर। कब आई थी श्रीवास्तव कमेटी? 1975 के अंदर आई थी सर, ठीक है। श्रीवास्तव कमेटी के द्वारा क्या कर दिया गया सर? तो मेडिकल एजुकेशन को बढ़ावा दिया गया, ठीक है। इसके अंदर क्या किया गया? Improve the medical education, improve medical education, medical education को इंप्रूव किया गया, पहली चीज, ठीक है, याद रखना। मेडिकल जो एजुकेशन है, जैसे बीएससी नर्सिंग कर रहे हैं, ठीक है, जीएनएम कर रहे हैं, एएनएम कर रहे हैं, तो ये मेडिकल एजुकेशन है, इसको क्या कर दिया इसने, बढ़ावा दे दिया। और जो मैन पावर होती है उसको सपोर्ट किया गया, ठीक है। इसके अंदर और क्या किया गया? Support man power, man power को सपोर्ट किया गया। किसके अंदर किया गया? दैट इज श्रीवास्तव कमेटी के अंदर। किसके अंदर किया गया? श्रीवास्तव कमेटी के अंदर। और इसके अंदर एक और चीज बताई गई, बोले पीएससी पर आप मेडिकल ऑफिसर अपॉइंट कीजिए। क्या क्या बताया गया इसके अंदर कि मेडिकल ऑफिसर Appoint appointed in PSC. भाई प्राइमरी हेल्थ सेंटर पर एक मेडिकल ऑफिसर अपॉइंट किया जाए, ठीक है। क्या बताया गया? मेडिकल ऑफिसर एक पीएससी पर, प्राइमरी हेल्थ सेंटर पर एक मेडिकल ऑफिसर है, ये अपॉइंट किया जाना चाहिए। ये किसके द्वारा बताया गया आपके? तो ये बताया गया श्रीवास्तव कमेटी के अंदर। क्लियर है श्रीवास्तव कमेटी? ठीक है, श्रीवास्तव कमेटी कब आई थी तो बता देना उसको कि 1975 के अंदर आई थी, ठीक है। मेडिकल एजुकेशन को इंप्रूव कर दिया इसने, सपोर्ट मैन पावर को सपोर्ट किया, इसी के साथ मेडिकल ऑफिसर को अपॉइंट कर दिया किसके अंदर? पीएससी के अंदर, ठीक है। उसके बाद एक कमेटी आती है कृष्णन कमेटी। कौन सी आती है? कृष्णन कमेटी आती है, कृष्णन कमेटी। ये जो कृष्णन कमेटी है आपकी 1985 के अंदर, कब सर? 1985, 1983 सॉरी, कब आई थी? 1983 के अंदर आई थी कृष्णन कमेटी, ठीक है। इस कमेटी के द्वारा क्या बताया गया सर? इस कमेटी के द्वारा क्या बताया गया? तो इसने अर्बन रिवैम्पिंग जो स्कीम होती है आपके, अर्बन रिवैम्पिंग, कौन सी वाली? अर्बन, अर्बन रिवे, urban revamping scheme, urban revamping जो स्कीम होती है, ठीक है, उसके बारे में क्या कर दिया सर इस कमेटी ने बता दिया। कौन सी कमेटी ने बता दिया? तो दैट इज कृष्णन कमेटी ने। कौन सी कमेटी ने? कृष्णन कमेटी ने। क्लियर है ना सभी का? और इसके बाद लास्ट आती है आपकी कौन सी? एक बजाज कमेटी आती है सर। कौन सी आती है? बजाज कमेटी। एक लास्ट आती है आपकी बजाज कमेटी, ये 1986 के अंदर आई थी सर। कब आई थी? 1986 के अंदर। बजाज कमेटी कब आई थी? 1986 के अंदर आई थी। अब जब हर एक कमेटी अपना अपना रोल प्ले कर रही है तो ऐसा तो नहीं है कि ये भी नहीं करेगी, बिल्कुल ये भी करेगी। कौन सी? बजाज कमेटी। तो याद रखिएगा इसने क्या कर दिया सर, इसने एस्टेब्लिशमेंट किया था एजुकेशन कमीशन को, एस्टेब्लिशमेंट ऑफ एजुकेशन कमीशन।
एजुकेशन कमीशन को health education on health, health scheme, health scheme के अंदर या हेल्थ सर्विस के अंदर, हेल्थ सर्विस के अंदर बोले एजुकेशन कमीशन होना चाहिए, एजुकेशन देने वाला होना चाहिए। ये किसने बताया आपके? ये बजाज कमेटी के द्वारा बताया गया। कब बताया गया? तो दैट इज बजाज कमेटी के द्वारा बताया गया, ठीक है। और इसने क्या किया सर, इस कमेटी ने एस्टेब्लिश की health science university, health science university है वो इसके द्वारा क्या की गई, एस्टेब्लिश की गई, ठीक है। इसने बताया कि हेल्थ साइंस यूनिवर्सिटी एस्टेब्लिश कीजिए। किसने बताया है भाई, किसने बताया है? तो बजाज कमेटी के द्वारा बताया गया। किसके द्वारा? बजाज कमेटी के द्वारा बताया गया। और national medical and health education policy के बारे में भी बताया था। किसके बारे में? National medical and health education policy के बारे में बताया। कौन सी कमेटी ने? बजाज कमेटी के द्वारा बताया गया। कौन सी कमेटी के द्वारा बताया गया? तो दैट इज बजाज कमेटी के द्वारा बताया गया, ठीक है। ये हेल्थ प्लानिंग थी हमारे इंडिया के अंदर, कमेटियां थी जिनको अभी हमने इस वीडियो के अंदर देखा है। एक एक वीडियो के अंदर एक एक चीज देखी है, रिपीट कर देते हैं, ठीक है। हेल्थ प्लानिंग के अंदर सबसे पहले कमेटी पढ़ी हमने, bhore committee 1946 के अंदर ये इसका ओरिजिनेट हुआ था। Health planning and development committee कहा जाता है। उसके बाद हमने integration of preventive and curative service ने बताया कि शुरुआत की जाए प्रिवेंटिव एंड क्यूरेटिव सर्विस की। उसके बाद फर्स्ट कमेटी ऑफ इंडिया, ये फर्स्ट कमेटी है इंडिया की, याद रखिए ना, इंपॉर्टेंट चीज है, पूछा हुआ एमसीक्यूज है, पूछ सकता है। उसके बाद इसने बताया कि एस्टेब्लिशमेंट होना चाहिए पीएससी का चालीस हजार की पॉपुलेशन पे। उसके बाद mudaliar committee है, mudaliar committee के द्वारा एस्टेब्लिश हुई थी, ये एस्टेब्लिश हुई थी 1959 में और रिकमेंडेशन या फिर रेगुलेशन 1962 के अंदर। अलग अलग चीजें हैं, जो चीज पूछती है उसी का जवाब दे के आना है, ठीक है। उसके साथ health survey and planning committee बताया गया। इसने बताया कि पीएससी की पॉपुलेशन, एक पीएससी की not more than, not more than forty thousand, चालीस हजार से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। चड्डा कमेटी आई उसके बाद 1963 में, उसने बताया कि vigilance and maintenance of health service के बारे में बताया। इसका मोटिव ये था कि नेशनल मलेरिया इरेडिकेशन प्रोग्राम, ठीक है, पूछा हुआ एमसीक्यूज है, डायरेक्ट पूछता है। उसके बाद मुखर्जी कमेटी आती है 1965 एंड 66 के अंदर, मोटिव क्या है, नेशनल फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम के बारे में। उसके बाद हमने देखा जंगल वाला कमेटी 1967 के अंदर इंटीग्रेशन ऑफ हेल्थ सर्विस के बारे में बताया। और ये जंगल वाला कमेटी ने बता दिया कि वो कोई भी सरकारी अस्पताल का डॉक्टर प्राइवेट प्रैक्टिस नहीं करना चाहिए क्योंकि मोटी फीस लेते हैं, सरकारी में, सरकारी अस्पताल में ध्यान नहीं देते हैं, ठीक है। तो कोई भी नहीं करेगा, अगर, अगर वो प्राइवेट प्रैक्टिस नहीं करेगा तो हॉस्पिटल में क्या है, अच्छी प्रिवेंटिव या क्यूरेटिव सर्विस प्रोवाइड करा पाएगा, ठीक है। तो ये था किसका, जंगल वाला कमेटी का, भाई इंपॉर्टेंट है, ठीक है। डायरेक्ट पूछेगा नो प्राइवेट प्रैक्टिस कौन सी कमेटी के द्वारा बताया गया, तो बता देना उसको कि जंगल वाला कमेटी के द्वारा बताया गया था। उसके बाद बात करते हैं करतार सिंह कमेटी जो है 1973 के अंदर आई थी, कमेटी थी, इसने बताया मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर के लिए। एमसीक्यू ये भी आया हुआ है कि मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर के लिए कौन सी कमेटी ने बताया था, तो बता देना करतार सिंह कमेटी थी जिसने क्या किया था, मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर के लिए कमेटी लेके आई थी, ठीक है। और फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम के बारे में भी बताया था। उसके बाद आती है श्रीवास्तव कमेटी। ये कमेटी क्या है, 1975 के अंदर ओरिजिनेट हुई है। इंप्रूव मेडिकल एजुकेशन, इसने मेडिकल एजुकेशन को इंप्रूव किया, सपोर्ट किया मैन पावर को। इसी के साथ मेडिकल ऑफिसर अपॉइंट कर दिए पीएससी के अंदर, कि बोले पीएससी के अंदर मेडिकल ऑफिसर का मतलब डॉक्टर, एक डॉक्टर है वो अपॉइंट होना चाहिए पीएससी के अंदर, ऐसा नहीं है कि अपॉइंटेड नहीं होगा, क्लियर है। उसके बाद कृष्णन कमेटी आई थी 1983 के अंदर, ठीक है, कौन सी, कृष्णन कमेटी। इसने बताया अर्बन रिवैम्पिंग स्कीम के बारे में, ठीक है, अर्बन रिवैम्पिंग स्कीम के बारे में बताया स्कीम के। उसके बाद आता है बजाज कमेटी जो 1986 के अंदर आई थी। बजाज कमेटी कब आई थी, दैट इज 1986 के अंदर। Establishment of education commission on health service के बारे में बताया इसने। उसी के साथ establishment of health science university पूछेगा एमसीक्यू, डायरेक्ट पूछेगा कि हेल्थ साइंस यूनिवर्सिटी का एस्टेब्लिशमेंट कौन सी कमेटी के द्वारा हुआ था, तो बता देना कि बजाज कमेटी के द्वारा हुआ था। उसके बाद आता है national medical and health education policy के बारे में भी किसने बताया था, तो बजाज कमेटी के द्वारा बताया गया था, ठीक है। आई होप आप सभी को ये छोटा सा वीडियो बहुत हेल्पफुल लगेगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन होता है कमिटीज के बारे में, तो बिल्कुल आप ये कंफ्यूजन अपना इस वीडियो के माध्यम से दूर कर सकते हैं। चलिए, तो इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए good bye, take care, bye bye, thank you so much, thank you.
विद्यार्थियों की भारी डिमांड पर उत्कर्ष दिवाली ट्रिपल धमाके को एक्सटेंड कर दिया गया है 6 नवंबर तक, जिसके अंदर आपको मिल रहा है अप टू 90% का भारी डिस्काउंट, 3 महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी और लाइव फ्रॉम क्लासरूम के साथ में रिकॉर्डेड कोर्सेज बिल्कुल फ्री। तो आज ही तैयारी की शुरुआत करें अपने उत्कर्ष परिवार के साथ। Enroll now.